Everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम क्लास टेंथ साइंस की बुक का chapter ten light reflection and refraction की हम देखने वाले हैं। चैप्टर का पूरा एक्सप्लेनेशन, चैप्टर के NOTES के फॉर्म में हम चैप्टर को पूरा समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आता है कि भाई light reflection and refraction, chapter का नाम है लाइट। तो लाइट क्या होती है? लाइट जो है वो फॉर्म ऑफ एनर्जी है which help us to see objects. मतलब अगर लाइट नहीं होगी तो हमें ऑब्जेक्ट्स नहीं दिखेंगे। अंधेरे कमरे में जा करके देखिए, रात के टाइम कुछ दिखता है नहीं, लाइट जल जाती है तो सब कुछ दिखने लगता है। तो लाइट एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जिसकी वजह से हम चीज़ें देख पाते हैं। When light falls on object it reflects the light and when the reflected light reaches our eyes then we see the objects. तो लाइट जब चीज़ों पर पड़ती है, यानी कि जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जब उन पर लाइट फॉल होती है, वो लाइट को, जैसे कि ऑब्जेक्ट पे लाइट पड़ी, उस लाइट ने, ये सपोज करिए ऑब्जेक्ट था, इस ऑब्जेक्ट पे लाइट पड़ी, ऑब्जेक्ट ने क्या किया, लाइट को रिफ्लेक्ट कर दिया, और यही जो रिफ्लेक्टेड लाइट होती है इसकी वजह से ही हम उस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। Light travels in a straight line. जो लाइट ट्रैवल करती है वो हमेशा स्ट्रेट लाइन, बिल्कुल सीधी ट्रैवल करती है। Common phenomena of light are formation of shadows, formation of images by mirror, lenses, bending of light by a medium, twinkling of star, formation of rainbow etcetera. ये सारे के सारे लाइट के ही एग्जाम्पल्स हैं, कॉमन फिनोमिना है लाइट का। जो भी हम लोग मिरर्स में कुछ देख पाते हैं या फिर लेंस में देखते हैं, तारे जो चमकते हैं या फिर जो रेनबो फॉर्मेशन होता है, सारे के सारे लाइट के ही फिनोमिनाज हैं। और ये हम लोग को याद रखना है कि light travels in a straight line, बिल्कुल सीधी लाइन में ही लाइट ट्रेवल करती है। तो इस तरीके से देखिए, यहाँ से टॉर्च आई, टॉर्च पड़ी इस तोते पे और तोते से लाइट रिफ्लेक्ट हुई हमारी आंखों में, तो हम तोता देख पाए। ऐसे ही कोई भी चीज़ आपको दिख रही है वो लाइट के रिफ्लेक्शन की वजह से ही दिख रही है। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होता है? When light falls on a highly polished surface like a mirror, most of the light is sent back in the same medium. The process is called reflection of light. तो किसी चीज़ ऑब्जेक्ट पे पड़ रही है लाइट, फिर उसके बाद दोबारा से वापस चली जा रही है, उसकी वजह से हम लोग देख पा रहे हैं। ये जो यहाँ पे पड़ी ऑब्जेक्ट पर, ऑब्जेक्ट्स ने फिर रिफ्लेक्ट बैक कर दी, वापस ही भेज दी दूसरी डायरेक्शन में, तो उसी को हम लोग रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होते हैं? दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इससे पहले की क्लासेस में भी हम पढ़ चुके हैं कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है। Angle of incidence is equals to angle of reflection. तो देखो, प्लेन मिरर है, प्लेन मिरर पे क्या पड़ी है? लाइट। जो लाइट प्लेन मिरर पे आकर के पड़ती है या टकराती है उसको हम लोग इंसिडेंट रे कहते हैं, ठीक है। इंसिडेंट रे फिर उसके बाद रिफ्लेक्ट हो गई, दूसरी डायरेक्शन में चली गई, तो इसको हम लोग रिफ्लेक्टेड रे कहते हैं। तो जो आकर के गिरती है ऑब्जेक्ट पर या मिरर पर वो इंसिडेंट रे होती है, फिर उसके बाद जो रिफ्लेक्ट हो जाती है, वापस चली जाती है, उसको हम लोग रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। और बीच में ये जो होता है इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे, देखो इंसिडेंट रे आई और इसके फिर ये रिफ्लेक्टेड रे आई, इसके बीच में क्या होता है, इसके बीच में ये नॉर्मल होता है। और एंगल ऑफ इंसिडेंस मतलब एंगल इंसिडेंट रे का एंगल जो नॉर्मल के साथ होता है और रिफ्लेक्टेड रे का जो एंगल नॉर्मल के साथ होता है, ये दोनों आपस में इक्वल होते हैं। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल जो ऐसे करके एंगल बन रहे हैं, ये आपस में इक्वल होते हैं। Incident ray, reflected ray normal to the mirror at the point of incidence और lie in the same plane.
तो देखो ये जो ये नॉर्मल है, ठीक है, इंसिडेंट रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे है, ये सब इसी पर, इसी लाइन पर ही तो आकर के पड़ रही हैं, राइट। तो ये हम लोगों को क्या पता लगा है कि incident ray, reflected ray and the normal to the mirror at the point of incidence all lie in the same plane. Angle of incidence is equals to the angle of reflection. Angle of incidence is equals to the angle of reflection, यानी कि ये वाला एंगल, ठीक है, और ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल क्या है, आपस में सेम है। ये जो है लॉज ऑफ Reflection, Reflection है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Angle of incidence is equals to angle of reflection, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल आपस में इक्वल होता है। इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, ये सब के सब एक ही प्लेन पर, यानी कि यहीं पर आकर के मिल रहे हैं। Image formed by a plane mirror. अब प्लेन मिरर जो है वो इमेज फॉर्म करता है, तो कैसे? प्लेन मिरर जो इमेज फॉर्म करता है ना, वो इमेज इरेक्ट होती है। इरेक्ट का मतलब होता है कि वो इमेज इस तरीके से सीधी होती है। Image is same size as the object. तो ये वाले ना इस चैप्टर के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि प्लेन मिरर किस तरीके की इमेज फॉर्म करता है। तो प्लेन मिरर जो इमेज फॉर्म करता है वो इरेक्ट होती है, यानी कि सीधी इमेज बनाता है। और जो ऑब्जेक्ट है, सपोज करो आपकी जो हाइट है उतनी ही प्लेन मिरर में आपकी हाइट दिखाई पड़ती है। यहाँ पर देखिए ये आप खड़े हैं और आपकी जो इमेज बन रही है वो बिल्कुल सेम साइज़ की बन रही है, आपका हाथ है, इमेज जो बन रही है वो बिल्कुल सेम बनती है। The image is at the same distance from the mirror as the object is in front of it. तो देखिए आप ऑब्जेक्ट से इतनी दूरी पर, मिरर से इतनी दूरी पर आप खड़े हुए हैं, तो मिरर के पीछे जो इमेज बनेगी ना वो इतनी ही दूरी पर बनेगी जितनी दूरी पर आप मिरर से खड़े हुए हैं। तो ये देखो, image is at the same distance from the mirror as the object is from the in front of it. तो इमेज जो है इतनी ही दूरी पर बनती है जितने ऑब्जेक्ट होता है मिरर से दूरी पर। आ रहने वाला कॉन्सेप्ट समझ, देखो क्या है, image is at the same distance from the mirror as the object is in front of it, यानी कि इमेज जो बन रही है ये वाली इधर वाली इमेज होती है, is at the same distance from the mirror, mirror से ये इमेज इतनी ही दूरी पर होगी और आप जो है फिलहाल ऑब्जेक्ट हैं इस केस में। तो ये वाला जो ये जो कार्टून है, <laughs> कार्टून समझ लो या खुद को समझ लो, कुछ भी समझ लो, चलो सपोज करो मैं हूँ, मैं खड़ी हूँ यहाँ पर मिरर के सामने, तो मेरी इमेज जो मिरर के पीछे बनेगी वो इतनी ही डिस्टेंस पर बनेगी जितनी दूरी पर मैं मिरर से खड़ी हुई हूँ। Image is virtual, can not be obtained on a screen. Image जो होती है वो वर्चुअल होती है, मतलब आप स्क्रीन पर उसको नहीं कर सकते, क्योंकि आप देखिए ना मिरर के अंदर जो चीज़ इमेज बन रही है आपको वो चीज़ दिख ही नहीं रही है, राइट। जो मिरर के अंदर बन रही है तो आप उसको स्क्रीन पे नहीं ले सकते। तो इमेज जो होती है वो वर्चुअल होती है और इमेज is लेटरली इन्वर्टेड होती है। इमेज जो है वो उल्टी की तरफ उल्टी करके बनती है अगर हम मिरर के अंदर उसकी बात करें तो। आई बात समझ में? तो लिटरली इन्वर्टेड होती है और इमेज जो होती है वो यहाँ पर जो मिरर में बनती है वो वर्चुअल बनती है। इसको हम आगे और भी अच्छे से देखेंगे, क्वेश्चंस के फॉर्म में देखेंगे कि वर्चुअल इमेज क्या होती है, लिटरली इन्वर्टेड क्या होती है। लिटरली इन्वर्टेड जो है वो उल्टी करके बनती है।
अब स्फेरिकल मिरर कैसे होते हैं? जो कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर होते हैं ना, ये स्फेरिकल मिरर होते हैं। ये जिसमें हम अपनी शक्ल देखते हैं रोज़ की रोज़ सुबह स्कूल जाने से पहले या है ना पूरे दिन, तो वो हमारा प्लेन मिरर होता है। Spherical mirror is a curved mirror. Spherical mirror ऐसे करके कर्व्ड मिरर्स होते हैं, कर्व होता है इनमें। Which is a part of a hollow sphere. Spherical mirrors are of two types, concave mirror and the convex mirror. तो स्फेरिकल मिरर जो हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है कॉन्केव, ठीक है। स्फेरिकल मिरर दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है कॉन्केव और एक होता है कॉन्वेक्स। तो concave mirror, it is a special spherical mirror whose reflecting surface is curved inward. Rays of light parallel to the principal axis after reflection from concave mirror meet at a point converge on the principal axis. तो ये कहाँ पर कन्वर्ज करते हैं ये वो, ये तो हम लोग पूरा का पूरा जब सारे के सारे इमेजेस देखेंगे, डायग्राम देखेंगे तब देख लेंगे। तो कॉन्केव मिरर तो केव की फॉर्म का होता है, जैसे ये देखो केव होता है अंदर वाला पार्ट, ये वाला, ये जैसे ये मैंने ये बनाया तो अंदर वाला पार्ट जो है वो केव है और बाहर वाला तो कॉन्केव मिरर है। अगर हम इस तरफ से देखें ऐसे करके, ये एक कॉन्केव मिरर का एग्जाम्पल है। Convex mirror, spherical mirror whose reflecting surface is curved inwards. तो देखो यहाँ पर आपको पहले तो ये तो एक जैसे लगेंगे कि भाई ये भी ऐसा है और ये भी ऐसा है, मगर इनका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है ना कॉन्केव का कॉन्वेक्स का वो अलग होता है। कॉन्केव का जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो अंदर वाला होता है, ये देखो ये यहाँ से रिफ्लेक्शन आ रही है ना, और ये है इधर वाला कॉन्केव, ये इधर वाला कॉन्केव है और इधर वाला ये जो है ये कॉन्वेक्स है। तो देखो कॉन्केव में ऐसे अंदर की तरफ से, जैसे ये कर्व था और इसमें ऐसे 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 करके अंदर की तरफ लाइट आ रही है, और इसमें ना इस तरफ ये देखो बाहर की तरफ, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ जिसमें लाइट रेज आ रही है वो कॉन्वेक्स मिरर है। तो ये डिफरेंस हम लोग को याद रखना है। ये दिखने में देखो एक जैसे लग रहे हैं, ऐसे है और ऐसे है, इसमें अंदर की तरफ है और इस वाले में बाहर की तरफ है। बाहर की तरफ जो है वो होता है convex. Convex mirror is a spherical mirror whose reflecting surface is curved inwards, मतलब ऐसे करके यहाँ अंदर की तरफ लाइट पड़ती है और जो इमेज बनती है वो इस तरफ को बन जाती है और इसमें बाहर की तरफ को ही बन जाती है। Rays of light parallel to the principal axis after reflection from a convex mirror gets diverge and appear to come from a point behind the mirror. तो ऐसा लगता है कि जो कॉन्वेक्स मिरर होता है ना उसमें रेज ऑफ लाइट देखो पैरेलल है, पैरेलल रे ऑफ लाइट आ रही हैं। यहाँ पर देखो कॉन्वेक्स मिरर जो होता है इसमें जो रे ऑफ लाइट पैरेलल आ रही है, ray of light parallel to the principal axis, principal axis है ऐसे करके रे ऑफ लाइट जो है यहाँ पर पैरेलल बढ़ रही है, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस है ये वाली रे ऑफ लाइट, इसके जो पैरेलल हैं, ray of light parallel to the principal axis after reflection. अब देखो यहाँ पर रिफ्लेक्शन हो रहा है, हर एक लाइट ना रिफ्लेक्ट भी कर रही है, ये हमें ध्यान देना है। ये वाली देखो ये ऐसे करके आई थी और इस तरफ को रिफ्लेक्ट हो गई, ऐसे आई थी रिफ्लेक्ट हो गई, ऐसे आई थी तो ये ऐसे ही वापस चली जाती है प्रिंसिपल एक्सिस पे, ये ऐसे आई थी और ये ऐसे आई थी। तो इसमें देखो कि ray of light parallel to the principal axis after reflection from the convex mirror get diverged and appear to come from behind the mirror. अब ये इधर को चली गई तो हम इसको पीछे पीछे बैक करके इसका डायग्राम बना लेते हैं। ये वाला थोड़ा सा जो कॉन्वेक्स मिरर है ना, वो थोड़ा समझने का है कि लाइट की रे ऐसे आई रिफ्लेक्ट हो गई, ऐसे आई फिर रिफ्लेक्ट हो गई, फिर रिफ्लेक्ट हो गई, रिफ्लेक्ट हो गई। जो रिफ्लेक्ट होके आगे जा रही है ना, इसको हम लोग पीछे की तरफ मार्क करते हैं, पीछे की तरफ लेकर के जाते हैं और फिर फोकस पर सारी की सारी ये मिलती हैं। तो ये कॉन्वेक्स मिरर है। अच्छे से इसको हम और आगे देखेंगे जब इसके हम सारे के सारे डायग्राम बनाएंगे। फिलहाल आप लोगों को जो चीज़ याद रखनी है वो ये है कि कॉन्वेक्स मिरर में जो है ये रेज जो है डाइवर्ज होती हैं और मिरर के पीछे जा कर के मिलती हैं। टर्म्स जो हैं यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, टर्म्स ये मिरर वाला यहाँ पर आ गया है centre of curvature. Centre of curvature क्या होता है, ये देखो अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे पोल होता है, फिर ऐसे करके फोकस आता है और फिर ऐसे करके सेंटर ऑफ कर्वेचर आता है। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है is a centre of sphere of which mirror is part. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो ये देखो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, इधर की तरफ हमारा बीच में ये इधर पोल होता है, फिर फोकस आता है और फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर आता है। तो सी वाला जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। जैसे कि अगर हम ये कॉन्केव मिरर बनाएं और ऐसे करके रे ऑफ लाइट जा रही है तो बीचों बीच वाली जो होती है इधर ये वाला यहाँ पे पॉइंट पोल होता है, फिर फोकस होता है और फिर होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो सबसे पहले पोल, फिर फोकस और centre of curvature. Centre of curvature focus के बीच में जो डिस्टेंस है उतना ही डिस्टेंस जो है फोकस और पोल के बीच में होता है। सपोज करो ये वन सेंटीमीटर है तो ये वाला भी डिस्टेंस वन सेंटीमीटर ही होगा, ये हम लोगों को याद रखना है। तो centre of curvature is the centre of sphere of which the mirror is part. तो ये जो हमारा था इसका ये सेंटर पूरा होता है, ये वाला जो मिरर है ना इसका जो सेंटर है वही सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। नेक्स्ट आता है हम लोगों का radius of curvature is the radius of sphere of which mirror is a part. तो सी पी, ठीक है, पूरा का पूरा radius of sphere of which mirror is the part, यानी कि यहाँ से लेकर के सी से लेकर के पी तक ये जो होता है वो रेडियस होता है पूरा का पूरा, ठीक है। ये वाला सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है हाफ में जो पड़ता है मिरर के, और सी से लेकर के पी तक ये रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है। फिर pole, pole is the centre of spherical mirror. तो पोल जो है वो स्फेरिकल मिरर का पूरा सेंटर होता है। तो क्योंकि स्फेरिकल मिरर ऐसे ऐसे करके ऐसे पूरा बनता है ना, तो एक इधर भी पार्ट जा रहा होता है और इधर भी पार्ट जा रहा होता है। तो इधर वाला पार्ट और इधर वाला पार्ट अगर हम पूरा मिलाएं तो पोल जो होता है वो हमारा सेंटर होता है स्फेरिकल मिरर का। प्रिंसिपल प्रिंसिपल एक्सिस जो सीधी स्ट्रेट लाइन होती है प्रिंसिपल एक्सिस होती है। प्रिंसिपल फोकस ये देखो बीच वाला पार्ट होता है। <coughs> Sorry, in a concave mirror ray of light parallel to the principal axis uh, parallel to the principal axis after reflection meet at a point on the principal axis called focus. In convex mirror, ray of light parallel to the principal axis after reflection diverge and appear to come from a point on the principal axis behind the mirror. देखो behind the mirror, ये देखो यहाँ पे फोकस यहाँ पे बन रहा है ना, तो ये रे ऑफ लाइट आ रही थी, फिर उसके बाद ये पीछे जा करके मिल गई। आप ना फिलहाल ये याद रखो, देखो ये होता है इधर वाला पोल, इधर वाला होता है फोकस और इधर वाला होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर। इसकी डेफिनेशन एग्जाम में नहीं आती है, कोई ज़रूरत नहीं है इन डेफिनेशन को याद करने की।
तो देखो यहाँ पे और हम देखें कि सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है। Centre of hollow sphere of which mirror is a part. तो पूरा का पूरा अगर हम लोग मिरर लें, सपोज करो ये पूरा एक मिरर है, ठीक है। अब सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होगा, centre of hollow sphere of which mirror is a part. पूरा मिरर एक था, इस मिरर का एक हमने छोटा पार्ट ले लिया, ठीक है, इस पूरे मिरर का सपोज करो छोटा पार्ट ले लिया और उसका जो सेंटर है, ठीक है, centre of hollow sphere, hollow sphere का जो सेंटर है जिसका of which mirror is a part, इसका मिरर पार्ट है, ठीक है। Radius of curvature, the radius of hollow sphere of which mirror is a part. तो रेडियस ऑफ कर्वेचर इसका पूरा जो रेडियस हो जाएगा। पोल होता है सेंटर ऑफ मिरर, जो पूरे के पूरे मिरर का जो सेंटर पड़ेगा ना वो हमारा पोल पड़ता है। प्रिंसिपल एक्सिस जो लाइन ज्वाइन कर रही होती है पोल फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर को। तो इस तरीके से अगर हम लोग का जो ये बनता है, यहाँ पे ये पोल बनता है, ये इधर ऐसे करके फोकस आता है और ऐसे करके सेंटर ऑफ कर्वेचर आता है। तो पोल जो है ना is a centre of mirror is pole. तो सेंटर ऑफ मिरर जो मिडिल पॉइंट होता है वो पोल होता है, यानी कि जो ये पोल है ना, ये पूरा का पूरा अगर हम लोग पूरा मिरर लें, बड़ा करके इसको लेंगे तो पोल इसका सेंटर आएगा। और सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, centre of curvature of hollow sphere of इस मिरर is a part. जो मिरर हॉलो स्फीयर का जो सेंटर है वो हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। इस तरीके से हम लोगों को याद रखना है। ये हम लोगों के वैसे इतना काम नहीं आने वाला है, हमें बस डायग्राम के लिए pole, focus, centre of curvature ये याद रखना है। अब अपर्चर क्या होता है, effective diameter of spherical sphere. जो स्फेरिकल स्फीयर का डायमीटर होता है वो अपर्चर होता है। प्रिंसिपल फोकस क्या होता है, the point on the principal axis where all the incident rays parallel to principal axis converge और डाइवर्ज आफ्टर रिफ्लेक्शन। तो जहाँ पर ये सारे के सारे, अ, जो रेज वगैरह आ रही हैं वो मिलती हैं या फिर दूर जाती हैं। फोकल लेंथ क्या होती है, the distance between pole and focus. Pole और फोकस के बीच का जो डिस्टेंस होता है वही फोकल लेंथ होता है। तो पोल और फोकस के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को हम लोग फोकल लेंथ कहते हैं। तो ये जो रिलेशनशिप है ना, ये वाला कि भाई relationship between focus and radius of curvature, तो F is equals to R by two, ये रिलेशनशिप बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Focal length is half the distance between pole and radius of curvature. Exam में भी, एग्जाम में क्या मतलब न्यूमेरिकल्स में बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब rule for making ray diagrams in spherical mirror, तो ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और मेन चैप्टर जो है वो यहीं से ही स्टार्ट होता है। अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। Thank you.